अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। अच्छा जी, आपने मेरी dandruff वाली वीडियो देखी होगी ना, उसमें मेरे बाल कितने सफ़ेद नज़र आ रहे थे। तो ये मैं कोरोना से पहले लेकर आई थी Olivia intense premium hair colour, जिसको बीमारी के बाइस में यूज़ नहीं कर सकी थी। कलर इसका chestnut है, उस तरफ इसकी डायरेक्शंस लिखी हुई थी और प्रिवेंशन प्रिकॉशंस लिखी हुई थी। नीचे इसकी प्राइस लिखी है, साफ़ नज़र आ रही है, जो कि थ्री हंड्रेड रुपीज़ आएगी। और दूसरी तरफ इसके तमाम तर शेड्स लिखे हुए थे। अच्छा, फिर मैंने इसको जब अनबॉक्सिंग की ना, पहली दफ़ा कैमरे के सामने अनबॉक्स कर रही थी। इसके साथ मुझे मिला पेयर ऑफ ग्लव्स, उसके साथ मुझे मिला ये ब्रश। अच्छा, ब्रश देख के मुझे बड़ी हैरत हुई कि यार किट में, हेयर कलरिंग किट में ब्रश भी होता है। इसके साथ साथ मुझे कलर क्रीम मिल्क की ट्यूब मिली और कलर डेवलपर मिला। इसके साथ साथ मिला ये आ, क्या कहते हैं, कंडीशनर की बॉटल और एक ये किताबचा मिली जिसमें सारी चीज़ें लिखी हुई हैं कि किस तरीके से आपने सबसे पहले पैच टेस्ट करना है। पैच टेस्ट कान के पीछे करें या यहाँ करें, कहीं भी आप कर सकते हैं। और मतलब पैच टेस्ट अगर आप नहीं करेंगे ना तो नुकसान भी हो सकता है, कर लेना चाहिए, अच्छी बात है अगर आप लोग पहली दफ़ा कलर कर रहे हैं ख़ास तौर पे उस वक्त। अच्छा जी, मैं बॉटल लेकर आई क्योंकि इसमें बॉटल नहीं थी और खोलने की तौफीक पहले ये सब हुई नहीं थी, तो मैं बॉटल लाई। मैंने बॉटल बड़े स्टाइल में ना इसमें डाल डाल दिया, मतलब डेवलपर बॉटल में डाला। आ, मतलब क्या खुशी ना देख के, ये दिमाग मैंने क्या इस्तेमाल किया आइंस्टाइन वाला, वो वाली हालत मेरी हो गई थी। खैर, इसके साथ मैंने ली क्रीम, आ, क्रीम मैंने ट्यूब में डाली। अच्छा, क्रीम थी सील्ड, तो उसकी सील मैंने खोल के ट्यूब में डाली तो वो नहीं जाने को तैयार थी बॉटल के अंदर। मुझे तभी समझ में जा आ जाना चाहिए था, ये मेरे लिए तभी अलार्मिंग होना चाहिए था कि भाई ये क्यों नहीं जा रही है आखिर। खैर, मैंने इसमें डाला, जब मैंने इसको शेक करना शुरू किया तो मुझे अंदाज़ा हुआ कि भाई ये बहुत ही कोई थिक किस्म का कलर है, मतलब सही वाला क्रीम कलर है। तो बेस्ट ये है कि भाई मतलब वो उन्होंने ब्रश साथ में दे दिया, वो तो ये वाली बॉटल भी साथ में दे सकते थे ना। तो ये तो मैं अंदर से मतलब अपने घर में जो मैंने जमा करके रखी हुई है बहुत सारी बोतलें, जैसे मतलब कुछ ख़वातीन की आदत होती है ना ऐसी चीज़ें जमा करके रखने की, मुझे भी है। तो मैं लेकर आई, मैं बोल भी ला सकती थी, मुझे ले आना चाहिए था। मैंने जादू से शर्ट चेंज की, शर्ट भी वो वाली, मतलब कपड़े भी वही यूज़ करें जो बिल्कुल बेकार हो ना, मतलब ताकि उनको आप फेंक सकें या कोई देखने वाला ना हो, क्योंकि hair dye लग जाता है कपड़ों पे तो कपड़े वेस्ट हो जाते हैं। बाल मैंने पहले से स्ट्रेट कर लिए थे क्योंकि ये फिर उलझते हैं तो डाई में बहुत थोड़ा प्रॉब्लम होता है। अच्छा, बालों में कोई और केमिकल, कोई कंडीशनर, कोई ऑयल या कोई ऐसी चीज़ भी नहीं लगी होनी चाहिए। साथ में मैं थैली लेके आई थी। ये मैंने पेयर ऑफ ग्लव्स खोला और मुझे देख के हैरत हुई, मतलब खुशगवार हैरत हुई कि ये ग्लव्स का पेयर बहुत फ़ाइन बना हुआ था। इसमें बड़ा प्यारा सा अच्छा सा टेक्सचर था जिससे हाथों में अच्छी ग्रिप बने ना यूज़ करते टाइम। और ये आपको दिखा भी रही थी, ये कैचर और वैसलीन लाई, मेरे पास वैसलीन मौजूद थी। तो जिन जिन जगहों पे मैं चाहती थी कि hair dye ना लगे वहाँ पे वैसलीन लगा लें। वैसलीन नहीं है तो आप कोई भी गाढ़ा सा ऑयल ले सकते हैं, विस्कस ऑयल ले सकते हैं, कुकिंग ऑयल, घी ले लें, आप सादा घी ले लें, सरसों का तेल ले लें, आमंड ऑयल, कोकोनट ऑयल, कुछ भी ऐसा ले सकते हैं जिससे आपकी स्किन पे चिकनाई हो। जहाँ जहाँ चिकनाई होगी वहाँ पे ये कलर नहीं लगेगा। अच्छा, गर्दन पे ज़रूर लगाएं क्योंकि गर्दन पे ना कलर लग ही जाता है जैसे भी करके। अच्छा जी, मैंने अपने बालों की रूट्स पे लगाना शुरू किया। वैसे इसमें लिखा हुआ है कि पीछे से अगर आप फैशन कलर करेंगे तो पीछे की तरफ से करेंगे और ग्रे हेयर कवरेज के लिए करेंगे तो आप फ्रंट से करेंगे। अच्छा, मुझे डाउट हो रहा था कि ये जो बॉक्स है ना पैकेज, ये मेरे बालों के लिए ज़रा कम है। तो अगर आपके बालों की लेंथ मेरे जितनी है और आप कंसीडर कर रहे हैं ये Olivia intense premium hair colour लेने का, तो आप प्लीज़ दो डब्बे ले लें, मतलब छः सौ रुपये के पड़ेंगे, उसके साथ दो ब्रशेज़ भी आपके हो जाएंगे। तो ये ले लें। अच्छा, मुझे अंदाज़ा नहीं था क्योंकि मैं ये ले रही, मैंने ये लिया पहली दफ़ा, आज से पहले तक मैं तो दूसरे ब्रांड्स यूज़ करती रही, लेकिन इस दफ़ा जब मैं लेने गई तो मुझे वो सेल्स गर्ल बोलती है कि नहीं आप ये लें, ये बहुत अच्छा Hair Dye है और इससे बड़ा कोई नुकसान नहीं होता और ये होता है। तो हमारे अंदर भी ना हुब्बुल वतनी बहुत ज़्यादा बढ़ गई। हमने कहा बी पाकिस्तानी बाय पाकिस्तानी वाली बात हो गई है, मैंने ये लिया। अच्छा, जब मैंने इसको यूज़ किया ना तो यूजुअली आपके स्कैल्प में आ, मुझे स्कैल्प में इरिटेशन होती है थोड़ी बहुत Hair Dye से ना, लेकिन मुझे इससे बिल्कुल कोई इरिटेशन नहीं हुई। इसके अलावा जैसे हम Hair Dye यूज़ करते हैं, इसमें जो अमोनिया वगैरह की स्मेल होती है वो आपकी आइज़ को ना थोड़ा इरिटेट करती है, बाज़ औक़ात आंसू भी आ जाते हैं। तो इरिटेशन भी नहीं हुई, मतलब इतनी कोई बुरी स्मेल थी नहीं इसकी, सीधे से इसकी स्मेल बहुत अच्छी थी। और इसको मैंने अच्छे से लगा लिया। बालों में कुछ भी नहीं लगाना चाहिए, इसको थर्टी मिनट्स तक लगाना है, मतलब जैसे ही आपका लगाने का टाइम आपने लगानी शुरू किया ना, आपके थर्टी मिनट्स शुरू हो गए। तो कोशिश करें जितनी जल्दी लगा सकते हैं। और ग्रे हेयर कवरेज के लिए अगर आप कर रहे हैं तो आप मतलब जितना ज़्यादा लगाएंगे ना, मतलब जितनी बारीक मांग होगी उसमें आपने जितना आराम से खुल के कलर लगाया होगा, आपकी ग्रे हेयर कवरेज उतनी ज़्यादा अच्छी होगी। और एटलीस्ट थर्टी मिनट्स तक आप थर्टी मिनट्स पूरे होने पे आप इसको वॉश आउट कर लें आराम से। अच्छा जी, अब ये देखें यहाँ पे ना ये कलर इतना गाढ़ा था कि मुझे इसको झड़क झड़क के निकालना पड़ा। मतलब मैं भी तो पूरी थी ना, तो मैंने भी कहा मैं पैसे ज़्यादा हों तो ज़्यादा ले लूँगी, लेकिन मैं अपने पैसे नहीं छोड़ूंगी, मैं पूरे करूँगी पैसे। मैंने पूरे करे, पूरे का पूरा मामला मतलब अच्छे से जनरसली मैंने कलर लगाया। फिर बैक साइड पे भी, बैक साइड पे मेरे इतने ज़्यादा ग्रे हेयर नहीं नज़र आते और मेरा भी बस टाइम पास वाला मामला था, तो मैंने बैक साइड पे तो नॉर्मल सा लगा लिया, लेकिन फ्रंट पे ग्रे हेयर ज़्यादा नज़र आते हैं ना। और मतलब एक दफ़ा आपकी ज़िंदगी में ग्रे हेयर्स आ जाए ना तो ये कभी ही नहीं जाते, आप कुछ भी कर लें।
तो जी ये अच्छे से कलर लगाने के बाद मैंने इसको थर्टी मिनट्स छोड़ना है और उसके बाद मैंने इसको नॉर्मल सादे पानी से इसको रिंस आउट करना है। इतना रिंस करना है कि जो झाग वाग सब निकल रहा होता है वो अच्छे से निकल जाएगा। और उसके बाद मैंने कंडीशनर लगा के जो इसके जो किताबचे में लिखा हुआ था ना पेपर में, वो प्रॉपर वही बता रही हूँ आपको। ये मैं ऊपर से अच्छे से इस कलर को डाल रही थी और इसके साथ साथ मैं बाकी का ज्ञान भी आपको बांट रही हूँ। वो ये है कि कंडीशनर आपने कम अज़ कम दो से तीन मिनट लगा के बालों में ना रब करना है, रूट्स नहीं टच करनी, टिप्स पे और ये मिडल वाले जो बालों का ये वाला जो हिस्सा होता है ना यहाँ करना है। मैं इसको अच्छे से रब कर रही हूँ ताकि जो ये इवनली स्प्रेड आउट हो जाए आ, जो कलर था। और मैं साथ साथ आपको ये भी बताती चलूँ कि भाई जब आप कंडीशनर कर लेंगे तो इसके बाद फिर इसको मैंने दो से तीन मिनट के बाद उसको वॉश करना है अच्छे तरीके से और फिर उसके बाद सुखा लेना है बालों को। तो ये तो जी इसका नॉर्मल प्रोसेस था। मैंने निचोड़ निचोड़ के तमाम तर कलर जो मैं निकाल सकती थी मैंने वो निकाल लिया। अगर आप यूज़ करने वाले हैं तो आप प्लीज़ बोल कीजिएगा, ऐसी कोई होशियारी मत कीजिएगा मेरी तरह जैसे मैंने की, ता वरना फिर आप ऐसे ही ना बोतलें झटकते रहते चले जाएंगे। तो जी मैंने इस तरह करके बालों को लपेट लेना है। और इसके साथ साथ मैं आपको ये बताती चलूँ जी, मुझे लगाए हुए इस आई मतलब कलर को तकरीबन महीना भर हो गया है, लेकिन बालों में कोई डैमेज नहीं हुआ। स्प्लिट एंड्स वगैरह कुछ होते हैं ना, डेंड्रफ, इवन आई इसके बाद डेंड्रफ तक नहीं मुझको फील हुआ। लेकिन इस कलर का ड्रॉबैक ये था कि आप कितनी भी केयर कर लेना, ये कलर ज़रा जल्दी उतर जाता है। आ, मेरी रूट्स तो अभी इतनी ज़्यादा बुरी नहीं हुई हैं, लेकिन नीचे की तरफ से जो है ना मेरे बालों की जो उसकी तरफ से आ, कलर थोड़ा सा लाइट हो गया है। दूसरी बात ये कि आप जैसे आइश ये hair dye करने वाले हैं तो आप इसके बाद ऑयलिंग वगैरह ज़्यादा ना करें क्योंकि ये कलर को डैमेज भी करता है, कलर लाइट हो जाता है। इसके बाद डाई करने से पहले हेयर मास्क, डैंड्रफ वगैरह के लिए जो भी चीज़ें ना वो आप कर सकते हैं। अब जी ये देखें फ़ाइनल ये लुक आ गई है। हेयर वॉश के बाद मैंने स्ट्रेट स्ट्रेट कर लिए बाल और नीचे से थोड़े से कर्ल मारने की कोशिश करी जो मुझसे हुआ ही नहीं, होता ही नहीं है कभी भी। तो जी ये देखें पीछे से chestnut है, लाइट ब्राउन सा शेड है ना, अच्छा लग रहा है, नेचुरल के करीब है और ग्लो आ रही है। उम्मीद करती हूँ वीडियो पसंद आएगी। क्या देखना है कमेंट में भी बता दें, इंस्टा पे भी आप बता सकते हैं आके, डिस्क्रिप्शन में सब मिल जाएगा। अल्लाह हाफिज़।